दीपावली के दूसरे दिन इंदौर के गौतमपुरा में परंपरागत हिंगोट युद्ध का आयोजन किया गया, जिसमें तुर्रा दल और कलंगी दल के बीच जमकर अग्निबाण चले। इस दौरान 38 लोग घायल हो गए, जिसमें से एक गंभीर को इंदौर रेफर किया गया। जबकि इस बार पिछले साल के मुकाबले 2.5 गुना ज्यादा पुलिस बल लगाया गया था। साथ ही पहली बार इंदौर से व्रज वाहन बुलवाया गया था।
इंदौर से करीब 60 किलोमीटर दूर गौतमपुरा में सदियों पुरानी परंपरा का निर्वाह करते हुए हिंगोट युद्ध का आयोजन हुआ। देवनारायण मंदिर के सामने युद्ध मैदान पर गांव के योद्धा आपस में भिड़े और एक दूसरे पर जमकर अग्निबाण चलाए। इसे देखने के लिए आसपास के गांव से लोग पहुंचे थे। दीपावली के अगले दिन सोमवार को गोवर्धन पूजा के दिन शाम 4 बजे तुर्रा गौतमपुरा और कलंगी रुणजी के निशाने लिए दो दल सज धज कर ढोल धमाकों के साथ झूमते हुए योद्धा कंधों पर थैले में भरे हिंगोट, एक हाथ में ढाल और दूसरे में जलती बांस की किमची लिए बड़नगर रोड के देवनारायण मंदिर पहुंच गए और एक दूसरे पर अग्निबाण फेंकने की शुरुआत हो गई। दोनों छोर से योद्धाओं ने एक दूसरे पर जलते हिंगोट फेंकने शुरू कर दिए। करीब 1.25 घंटे तक चले युद्ध के दौरान जलता तीर लगने से कुछ 38 लोग झुलस गए। इसमें से एक को गंभीर हालत में इंदौर रेफर किया गया। लेकिन इन सब के बीच उत्साह में कहीं कमी दिखाई नहीं दी। जैसे ही अंधेरा हुआ तो युद्ध समाप्त कर दिया गया। इस युद्ध को देखने के लिए इंदौर सांसद शंकर लालवानी, स्थानीय विधायक विशाल पटेल, पूर्व विधायक मनोज पटेल समेत कई जनप्रतिनिधि भी पहुंचे थे। कई बार इस परंपरा को रोकने की कोशिश की गई, लेकिन आज भी लोग इस खतरनाक खेल को खेलने से नहीं चूकते हैं। तुर्रा दल के प्रमुख 90 साल के मानसिंह पहलवान आज भी इस युद्ध को लेकर युवाओं के समान जोश से भरे रहते हैं। उनका कहना है कि उनकी इच्छा आज भी युद्ध मैदान में उतरने की है, पर अब शरीर साथ नहीं देता। कलगी दल के 19 साल के युवा योद्धा धीरज का कहना है कि ये परंपरा हमारे पूर्वजों ने हमें दी है, ये हमारी धरोहर है, जिसमें जोश खरोश के साथ खेलने में जो रोमांच आता है वो शायद ही किसी अन्य खेल में आता होगा।
और वर्षों से यहाँ खेला जाता है, यहाँ की परंपरा है और आज उस परंपरा को यहाँ लोगों ने जीवित रखा है, उसके लिए उनको बधाई हो। और ये बात सही है कि सुरक्षा में व्यवस्था हुई है, लेकिन मुझे लगता है और सुरक्षा में और व्यवस्था भी होना चाहिए। हेलमेट पहन के और ढाल लेके ही खेलना चाहिए। पर फिर भी उन्होंने आयोजन जिस प्रकार से हुआ है वो अपनी परंपराओं को ध्यान में रख के हुआ है। मैं उनको बधाई देता हूँ, शुभकामना देता हूँ और सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामना, मंगल कामना।
पुरा में हिंगोट युद्ध का आयोजन होना है, उसके लिए प्रशासन पूरी तरह मुस्तैद है। पुलिस विभाग की तरफ से हमारे साथ में 2 DSP rank के अधिकारी हैं। मैं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक देहात स्वयं यहाँ पे मौजूद हूँ। साथ ही साथ QRF की पूरी कंपनी यहाँ पे है और ट्रैफिक पुलिस का बल है और लगभग 10 थानों से 100 की संख्या में बल अतिरिक्त रूप से यहाँ पे मौजूद है, जो न केवल नागरिकों की सुरक्षा करेगा बल्कि यदि कोई ऐसी आकस्मिक घटना आ जाती है तो उसमें भी जनता को साथ ही साथ हिंगोट युद्ध के जो खिलाड़ी हैं उनको सुरक्षा प्रदान करेगा।
ने 5 एम्बुलेंस की व्यवस्था करी गई है, जिसमें पांचों एम्बुलेंस में मई डॉक्टर के टीम रहेगी। इसके अलावा यहाँ शिविर स्थल पे भी एक डॉक्टर की टीम बैठी हुई है। इसके अलावा PSC पे भी हमने PSC Gautampura में भी पूरी अलर्ट टीम बैठा रखी है और मोबिलाइज भी करते रहेंगे। दो डॉक्टर ऐसे हैं कि वो पूरी मोबिलाइज करते हुए भी इसका वो।
फॉरमोस्ट कंसर्न है और इसलिए हम लोगों ने दर्शकों की सुरक्षा के लिए बेहतर इंतजाम किए हैं। और आप लोग जैसा देख रहे हैं, डबल बैरिकेडिंग के साथ में बहुत सारे पुलिस के अधिकारी भी इस कार्य में लगे हुए हैं और एम्बुलेंस और फायर ब्रिगेड की संख्या भी हमने बढ़ाई है। और यदि कोई किसी प्रकार की घटना दुर्घटना होती है तो उस पर भी हम लोग तुरंत कार्रवाई कर सकें, ऐसी हमारी व्यवस्था है।
आस्था का केंद्र है, सालों से ये परंपरा चली आई है। मैं समझता हूँ कि यहाँ के रुणजी और गौतमपुरा, जो तुर्रा और कलंगी दो टीमों के योद्धा आपस में जब लड़ते हैं, ये एक भाईचारे और एक प्रेम का एक मिसाल कायम होती है। इसमें कोई नहीं जीतता और कोई नहीं हारता, लेकिन जिस प्रकार से ये यहाँ के जन भावना, जन मानस के अनुरूप है, जिस प्रकार से जन सैलाब यहाँ आता है, उनकी भावनाओं के अनुरूप ये खेल खेला जाता है और आपस में भाईचारे का एक मिसाल पेश की जाती है। रही बात मेरी कि मैं विधायक बनने के बाद पहली बार यहाँ आया, तो मैं समझता हूँ कि मैं जब मेरे पिता विधायक थे, जब से मैं लगातार यहाँ आता रहा हूँ और हमेशा हर कार्य में मैं रहा हूँ। हर हिंगोट युद्ध के अंदर मैं यहाँ सम्मिलित भी हुआ हूँ और इनको जब भी जो व्यवस्थाएं जिनको यहाँ लगती थी या जो उनको ज़रूरत की चीज़ें जो लगती है, मैं उनको मुहैया भी कराता हूँ। जैसे ही मैं मंच पे यहाँ आया, यहाँ प्रशासन ने यहाँ दो हिस्सों में एक मंच बांट दिया गया था। मैं जैसे ही यहाँ पहुँचा, मैंने कहा भैया दो हिस्सों में क्यों? जब युद्ध जब होता है उसका परिणाम कोई नहीं निकलता है और युद्ध उसका निर्णय नतीजा ये होता है कि आपसी भाईचारे का प्रेम बना रहे। तो ये दो पार्टियों का मंच अलग अलग क्यों? मैंने तुरंत वो बैरिकेडिंग हटवाई, पूरे संपूर्ण सभी पार्टियों का एक ही मंच, एक ही मंच के ऊपर हम सब, यहाँ मैं भी रहूँगा, पूर्व विधायक भी आए, सांसद भी आए, या जो भी नेतागण यहाँ आए, एक ही मंच पर हम सब एक साथ बैठेंगे।